लोकसभा चुनाव में यूपी में मिली करारी हार के बाद से BJP अभी भी उभर नहीं पाई। पार्टी बासठ से घटकर 33 पर सिमट गई। लखनऊ से दिल्ली तक बैठकों का दौर लगातार जारी है। पार्टी अंतर्कलह के आरोपों से जूझ रही है और अब एनडीए में भी घमासान शुरू हो गया है। गठबंधन के सहयोगी दलों के नेता लगातार योगी सरकार की नीतियों को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। ऐसे में BJP के सामने एक और परीक्षा की घड़ी आन पड़ी है। उनतीस जुलाई से उत्तर प्रदेश विधानसभा का सत्र शुरू हो रहा है। विपक्ष पहले से ज्यादा ताकत के साथ सरकार को घेरने के मूड में है। मुद्दा चाहे बुलडोजर एक्शन का हो या कांवड़ यात्रा को लेकर योगी सरकार के फरमान का, बात चाहे सरकारी नौकरियों में ओबीसी समाज के लोगों की नियुक्ति की ही क्यों ना हो। RLD, NISHAD PARTY से लेकर अनुप्रिया पटेल की अगुवाई वाली APNADAL ने योगी सरकार के फैसलों पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। कांवड़ यात्रा के रूट पर होटलों, दुकानदारों और रेहड़ी पटरियों वालों के पहचान वाले फैसले पर बिजनौर से जयंत चौधरी की पार्टी RLD के सांसद चंदन चौहान ने सवाल खड़े करते हुए कहा कि चौधरी चरण सिंह जी ने हमेशा जाति और धर्म व्यवस्था की खिलाफत की थी। हम सबको मिलकर यही प्रयास करना चाहिए कि समाज जाति धर्म में ना बटे। जनता समझदार है, अब वो जाति धर्म में नहीं बटेगी।
स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह जी की जातीय व्यवस्था और धर्म व्यवस्था के हमेशा से खिलाफत करते आए। वो नहीं चाहते थे कि समाज जाति और धर्म में कभी बटे। हम सबको मिलके यही प्रयास करना चाहिए कि समाज जाति धर्म में ना बटे। कार्य कुछ नहीं करा, जनता समझदार है। अब जनता नहीं कभी बटेगी, सबका काम एक दूसरे के साथ चलता है।
अब योगी जी ने भी कह दिया है पूरे प्रदेश में।
और ये गंगा गंगा जमुना तहजीब है हमारी, उसे हमें सबको मिल के रखने का हमेशा प्रयास करना चाहिए।
इससे पहले यूपी में BJP की सहयोगी पार्टी के अध्यक्ष और योगी सरकार में मंत्री संजय निषाद ने बुलडोजर की कार्रवाई पर सवाल उठाते हुए कहा था कि बुलडोजर माफियाओं पर चलना चाहिए, न कि गरीब लोगों पर, जो रजिस्ट्री कराने के बाद अपने मकान में रह रहे हैं। संजय निषाद ने कहा था कि किसी गरीब के घर पर बुलडोजर चलेगा तो वो हमें राजनीति से उखाड़ देगा। बुलडोजर चलाने के पहले ऐसे लोगों को कहीं स्थापित करना चाहिए।
बुलडोजर
जो है माफियाओं के लिए दहशतगर्द है क्या, ऐसा कोई बड़ा मतलब हमें रोड बनाना है। लेकिन कोई गरीब महिला नब्बे साल से है, सौ साल से है और वो उसके पास कागज़ नहीं है और कुछ लोग उसको आपत्ति और उसको बुलडोज़र चला दे जाते हैं, तो जब कोई उस गरीब को उजाड़ेंगे तो तो हमें उजाड़ेगा ना राजनीति में, उसके रिश्तेदार हमें उजाड़ेंगे।
वहीं केंद्रीय मंत्री और APNADAL S की अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल ने भी कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में हुए सरकारी भर्तियों को लेकर योगी सरकार को कटघरे में खड़ा किया था। अनुप्रिया पटेल ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखा था, जिसमें अनुरोध किया था कि ओबीसी अभ्यर्थियों की नियुक्तियों को लेकर भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। अनुप्रिया पटेल ने साक्षात्कार के आधार पर मिलने वाली नौकरियों में पिछड़े और दलितों की अनदेखी करने का मुद्दा उठाते हुए कहा था कि प्रदेश सरकार के साक्षात्कार वाली नियुक्तियों में ओबीसी, अनुसूचित जाति और जनजाति के अभ्यर्थियों का चयन नहीं किया जाता है, उन्हें योग्य नहीं कहकर छांट दिया जाता है। अनुप्रिया पटेल ने सीएम योगी से मांग की थी कि चाहे जितनी बार भी नियुक्ति प्रक्रिया अपनानी पड़े, लेकिन हर हाल में ये सीटें पिछड़े वर्ग और अनुसूचित जाति जनजाति से भरी जाए, इसे योग्य नहीं बताकर अनरिजर्व्ड ना कर दिया जाए। विधानसभा का सत्र शुरू होने में करीब 10 दिन का वक्त बचा है। विरोधी योगी सरकार को हर मोर्चे पर घेरने के लिए तैयार है और अब सहयोगी दलों के नेताओं ने भी सरकारी नीतियों पर सवाल खड़े कर दिए हैं, जिसने BJP के माथे पर चिंता की लकीरों में इजाफा कर दिया है। ऐसे में 10 दिन बाद शुरू होने वाले विधानसभा के सत्र में गहमा-गहमी और भी ज्यादा बढ़ने के आसार हैं।